आज हम बनाएंगे अंडा करी इसी बनाने का मैंने बहुती सिंपल तरीका बताया है बहुती आसानी से ये दस मिनट में बनके तयार हो जाता है और खाने में तो बहुती ज़्यादा टेश्टी है तो चलिए फिर देर किस बात की आज की मज़ेदार रेसिपी सुरू करते हैं पैन में धालके नश्क करेंगे इस है अच्छे से गोल्डेन ब्ञाउन होने तक फ्राई कर लें करें और यहां देख सकते अंडे बहुत अच्छे से लाईट गोल्डेन ब्राउन हो गया है इससे ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है फटा-फट से इसे हम निका पका लेंगे अध्रक लेसुन को मैंने पका लिया है अब हम इसमें बारीक कटा हुआ दो प्याज डाल देंगे अच्छी तरीके से मिला देंगे अब हम इसमें नमक डाल देंगे नमक आप अपने टेस्ट के कोडिंग का में ज़्यादा डाल सकते हैं और नमक के साथ प्याज को दो मिनिट के लिए पका लेंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और यहाँ देख सकते हैं प्याज बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिला लेंगे और एक से दो मिनिट के लिए पका लेंगे ताकि प्याज टमाटर सभी चीजे अच्छे से पक हैं और यहाँ देख सकते हैं सभी चीजे अच्छे से पक गई याँ अब हम इसमें आधी चुटी चमच Twoday आधी चुटी चमच कास्मीरी मर्ज पाउडर आधी चुटी चमच धनिया पाउड़र और आधी चुटी चमच जीरा पाउडर द आल देंगे कि सभी पाने डाल देंगे ताकि मसाले जले नहीं अच्छे से पख जाएं सभी चीजों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे ताकि सभी चीजे अच्छे से मिल जुल जाएं और 2-3 मिनट के लिए पका लेंगे ताकि मसाले अच्छे से पख जाएं और यहां देख सकते हैं मसाले बहु उबाल आने देते हैं और यहां देख सकते हैं ग्रेवी में उबाल आ रही है अब हम इसमें फ्राई किये हुए अंडे को डाल देंगे अच्छी तरीके से मिला लेंगे आधिक से एक मिनिट के लिए इसे पका लेंगे लाश्ट में इसमें हम फ्रेज धरी धनिया की पत्ते डा हो गई है इसे अब थोड़ा सा ठंडा करके सरो करें देख सकते हैं देखने में बहुत ही जड़ा डिलेशियस लग रहा है और खाने में तो बहुत ही टेश्टी है आप भी इस अंडा करी की रेशिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा आपको बहुत पसंद आएगा वीडियो झाल चौरा पजद बहुत हिए वीड़ा वीडशी की जरूरर बहुत हिर से शित पसक्ते है कले हैं दरूर गीजिपा पसंददया करें दित सकते ही लागमें इस वाल में जरूर तो बहुत हुत हैं ॉमजड़ा ओफ्निय अल्यों सा पर गलो करें है झाल झाल